नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार त्रयोदशी तिथि आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। त्रयोदशी तिथि के दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना करने का विधान है। मान्यता है कि त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा अर्चना करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में अधिक माह के शुक्ल पक्ष की रवि प्रदोष व्रत कब है, 30 या 31 जुलाई को त्रयोदशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है, व्रत की कथा क्या है और पूजा का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी प्रदोष व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रदोष व्रत के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करे, सूर्यदेव को जल अर्पित करे, उसके पश्चात व्रत का संकल्प ले, भगवान शिव की पूजा अर्चना करे। शाम के समय एक बार पुनः स्नान आदि से निवृत्त होने के पश्चात शिव मंदिर जाकर भगवान शिव की पूजा अर्चना करे। प्रदोष काल में शिव मंत्रों का जाप करे, भगवान शिव का अभिषेक करे, भगवान शिव को बेलपत्र, अक्षत, दीप, धूप, गंगा जल आदि अर्पित करे। प्रदोष व्रत की कथा को पढ़े या सुने, भगवान शिव की आरती करे, भगवान शिव को भोग लगाए। साल 2023 में अधिक माह के शुक्ल पक्ष की रवि प्रदोष व्रत 30 जुलाई 2023 दिन रविवार को है। प्रदोष काल पूजा का समय रहेगा शाम के सात बजकर चौदह मिनट से नौ बजकर उन्नीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे छह मिनट की। त्रयोदशी तिथि का आरंभ होगा 30 जुलाई की सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट पर और समाप्ति होगी 31 जुलाई की सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ। रवि प्रदोष व्रत की कथा के अनुसार एक समय की बात है, एक गांव में एक गरीब ब्राह्मण परिवार रहता था। ब्राह्मण की पत्नी प्रदोष व्रत का नियम पूर्वक व्रत रखती थी। एक दिन उनका बेटा गंगा स्नान के लिए अपने गांव से बाहर जा रहा था तो उसे कुछ चोरों ने पकड़ लिया और कहा कि हम तुम्हें तभी छोड़ेंगे जब तुम अपने पिता के गुप्त धन के बारे में हमें सब कुछ बताओगे। बेटे ने समझाया कि हम गरीब हैं और हमारे पास कोई गुप्त धन नहीं है। ऐसा सुनकर चोर उसे छोड़कर भाग गए। बेटा बहुत थक गया। तभी वहां राजा के कुछ सिपाही चोरों की तलाश में आए। उन्होंने बरगद के पेड़ के नीचे बेटे को देखा। उन्हें लगा कि ये चारों में से एक है। सिपाहियों ने ब्राह्मण के बेटे को पकड़कर जेल में डाल दिया। दूसरी तरफ ब्राह्मण की पत्नी अपने बेटे का इंतजार कर रही थी। जब दिन ढलने के बाद भी बेटा घर नहीं आया, माँ परेशान हो गई। उस दिन प्रदोष का दिन था। तब उन्होंने भगवान शिव से बेटे की सुरक्षा की प्रार्थना की। भगवान शिव ने माता की प्रार्थना को स्वीकार कर राजा को सपने में दर्शन दिए और कहा कि तूने जिस लड़के को पकड़ा है वो एक ब्राह्मण पुत्र है, उसे छोड़ दे, वो बेकसूर है। अगर तूने नहीं छोड़ा तो तेरा सारा राजपाट नष्ट हो जाएगा। अगले दिन राजा ने बेटे को छोड़ दिया और निर्दोष बेटे से क्षमा मांगी। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।